नमस्कार दोस्तों, Human Peritus के चैनल पे आप सबका स्वागत है। आज हमारा Labour Laws में कीवर्ड है Payment of Gratuity Act 1972। तो आज के इस video में हम इस पर्टिकुलर एक्ट के जो MCQs हैं उससे गो थ्रू करेंगे और इस पूरी सीरीज में हम Labour Laws में आपको जितने भी टॉपिक्स, जितने भी एक्ट्स पढ़ने होते हैं उनकी एमसीक्यू से हम गो थ्रू कर रहे हैं and we are trying to figure out के किस टाइप के क्वेश्चंस Labour Laws में बनते हैं। ठीक है, तो आज हम Payment of Gratuity Act के एमसीक्यू से थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर किस प्रकार के सवाल बनते हैं बाकायदा। इसके अलावा मैं आपको ना एक बार Human Peritus के जो एलएमएस प्लेटफॉर्म है उस पर ले चलता हूँ। ठीक है, तो आपके सामने Human Peritus का एलएमएस प्लेटफॉर्म है। यहाँ पे आप देखिए कि Labour Laws के ये सारे टॉपिक्स हैं जो आपको पढ़ने होंगे और आज हम जिस कीवर्ड में कूद रहे हैं उसका नाम है Payment of Gratuity Act 1972। तो बेसिकली Human Peritus के संग कैसे आप तैयारी करते हैं, हम आप, uh, आप इस एक्ट, हर एक एक्ट के लिए आपको क्लासेस देखनी होती हैं, आप किताब पढ़ सकते हैं और फाइनली then आपको क्विज करना होता है जिसमें आपके रिलेवेंट सवाल होते हैं आपके एग्जाम के लिए। तो इस तरीके से आप कीवर्ड बाय कीवर्ड पूरा ही अपना Labour Laws कंप्लीट करोगे। ठीक है, तो uh, शुरू करते हैं और एक बार हम अपनी पीपीटी पे चलते हैं। हाँ ठीक है, तो क्या करेंगे हम, हर एक सवाल पे हम 10 सेकंड का टाइम लेंगे और वो आपके सामने होगा। 10 सेकंड तक आपको आंसर सोचना है, उसके बाद हम उसका एक्सप्लेनेशन डिस्कस करेंगे। और स्टे ट्यून्ड, स्टे हुक्ड, एक एक सवाल को अच्छे से पढ़िए एंड इन अ प्रोसेस आपका जो एग्जाम uh, या फिर क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने का जो तरीका होता है वो भी रिफाइन हो जाएगा। तो पहला ये सवाल, 10 सेकंड का टाइम लेते हैं। ठीक है, इसके सॉल्यूशन पे आते हैं। As per the provisions, under which of the following conditions employee shall be entitled for payment if she has not even rendered 5 years of continuous service. ठीक है, तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए, रिटायरमेंट, डेथ, रेजिग्नेशन या फिर on disablement due to accident और डिसीट। तो जब हम section 4 of Payment of Gratuity Act में जाते हैं तब हमें पता चलता है कि ग्रेचुटी जो मिलती है किसी भी एम्प्लॉय को at the termination of employment, तो उस केस में there is a minimum minimum service जो एम्प्लॉय ने सर्व किया होगा, and that is minimum 5 years of continuous service. But exceptions आते हैं, उन एक्सेप्शंस में मिनिमम 5 इयर्स जरूरी नहीं होता है। तो ये सवाल उसी आइडिया से बना है और इसका आंसर है option C which is death and disablement. तो एक बार देख लेते हैं क्या क्या इसके प्रोविजन होते हैं। तो बेसिकली On termination after continuous service for at least 5 years, superannuation, जब, uh, जब रिटायरमेंट तब लिया जाता है जब आपकी जो टर्म ऑफ कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से जो ईयर ऑफ सर्विसेज थी वो पूरी हो गई, या फिर कोई रिटायरमेंट या रेजिग्नेशन, या फिर ऑन डेथ एंड डिसेबलमेंट, या फिर जो डिसेबलमेंट यहाँ पे आ गया। तो इस केस में जो डेथ होती है या फिर जो डिसेबलमेंट होता है, इसमें जो कंडीशन है ये मिनिमम 5 इयर्स की ये ज़रूरी नहीं होती, ठीक है। This condition is not necessary, therefore answer हो जाएगा इसका जो हमने वहां पे देखा ऑप्शन सी, ठीक है, हाँ option C which is B and D, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सेकंड क्वेश्चन पे आते हैं। अब ये Payment of Gratuity का सबसे कोर जो कहते हैं आ, सवाल होता है जिसमें हम अमाउंट ऑफ ग्रेचुटी कैलकुलेट करते हैं, सेक्शन 4 में ही करते हैं, तो वो उससे रिलेटेड है। तो monthly rated employee, piece rated employee और सीजनल एस्टेब्लिशमेंट। पहले तो हम इसके एक बार इस पूरे रेट सिनेरियो को समझ लेते हैं कि कैसे वो रेट निकाले जाते हैं, ठीक है। तो मंथली रेटेड एम्प्लॉय के लिए जो ग्रेचुटी का फॉर्मूला निकालते हैं वो कैसे निकालते हैं, that is 15 by 26 into last wage drawn, ठीक है, which is multiplied by number of number of completed year of service, ठीक है। अब मैं इसको अगर आ, समझूं तो ये क्या है, ये क्या है कि हर एक साल में 15 दिन की आपकी जो सैलरी थी उसका जो समेशन है वो ग्रेचुटी होती है। हर एक साल में 15 दिन की जो आपकी सैलरी होती है उसका समेशन जो है वो ग्रेचुटी होती है। पर दिक्कत यह है कि 15 दिन की सैलरी कैसे निकाली जाएगी और जो वेज है वो क्या लिया जाएगा। तो वेज जो लिया जाएगा वो काम आसान कर दिया कि जो लास्ट वेज ड्रॉन है तो वहां पे लास्ट वेज ड्रॉन हो गया, और 15 दिन की सैलरी निकालने के लिए उसको 15 बाय छब्बीस से डिवाइड कर दिया। तो इस तरीके से ये सैलरी का जो अमाउंट आता है वो कैसे आता है कि अगर मैं बोलूँ कि किसी आदमी का लास्ट वेज ड्रॉन है 60,000, एग्जाम्पल से समझना चाहूँ अगर मैं, तो एक दिन में इसने, एक मंथ में इसने कितना कमाया, एक मंथ में कमाया 60,000, ठीक है। तो एक दिन में, एक दिन में कितना कमाएगा ये, सिंपल अर्थमेटिक अगर लगाएं तो 60,000 अपॉन वन डे, 15 दिन में वन मंथ, ठीक है, 15 दिन में कितने कमाएगा, 15 दिन में कमाएगा 15 इंटू साठ हजार अपॉन वन मंथ, ठीक है। अब क्या वन मंथ में वो सारे दिन जाता है, वो सारे दिन नहीं जाता, तो हमें एक ऐसा फिगर लेना होता है जो अमाउंट को बढ़ा दे। तो वन मंथ 30 और 31 हो सकता है जिससे अमाउंट कम हो जाएगा क्योंकि डिनोमिनेटर में है। तो हमने वन मंथ में वन मंथ ना लेके हमने क्या ले लिया, हमने ले लिया 26 दिन, ठीक है, 26 दिन का अमाउंट ले लिया। एंड then finally ये क्या आ गया आपका पंद्रह बाय छब्बीस, this comes as 15 by 26 into 60,000।
ठीक है, तो हर आ गई 15 दिन की सैलरी एंड उसमें मल्टीप्लाई कर दिया आपका number of year of continuous service. तो इस तरीके से मंथली रेटेड एम्प्लॉयज़ के लिए जो ग्रेचुटी निकलती है वो इस फॉर्मूले से निकलती है। अब दो अलग-अलग प्रकार के क्या और एम्प्लॉयज़ होते हैं। दूसरे होते हैं आपके क्या कहते हैं जिनको पीस रेटेड एम्प्लॉयज़, यानी कि जिनकी कमाई जो है वो उस पीसीस पे डिपेंड करती है जितनी उन्होंने बनाए। तो इस केस में क्या करते हैं, इस केस में हम लेते हैं average of last 3 months, average of last 3 months लेते हैं हम मंथली वेज निकालने के लिए, यानी कि ये वाला वेज निकालने के लिए, लास्ट वेज ड्रॉन सैलरी निकालने के लिए हम ये लेते हैं। तो अगर लेट सपोज, अ, अ, एक मंथ में मिली है 13 के, एक मंथ में मिली है 14 के, एक मंथ में मिली है 15 के, ठीक है, तो इसका एवरेज लेंगे तो आ जाएगा 14 के बाय 3, ठीक है। तो this will be last wage drawn and then बाकी फॉर्मूला बिल्कुल सेम हो जाएगा जो यहाँ पे लिखा हुआ है ग्रेचुटी के लिए, ठीक है, दैट इज दिस, ठीक है। तीसरे होते हैं आपके क्या, तीसरे होते हैं आपके, अ, सीजनल एम्प्लॉय, ठीक है। सीजनल एम्प्लॉय के लिए सैलरी क्या होती है कि at the rate of 7 days of wages for each season. तो ये क्या होता है, at the rate of 7 days of wages for each season. अगर मैं यही बात इस मंथली रेटेड के लिए बोलना चाहूँ तो मैं क्या बोलूंगा, at the rate of 15 days of wages for each completed year of service. फिर से बोलूं, at the rate of 15 days of wages for each completed year of service. I hope इसके बाद आपका जो ये कैलकुलेशन वाला जो पार्ट होता है Payment of Gratuity Act में, ये एब्सोल्युटली क्लियर हो जाएगा। अब हम अपने क्वेश्चन पे आते हैं। तो पहले कहता है मंथली रेटेड एम्प्लॉय, यानी कि at the rate of 15 days of wages on rate of wages last drawn for every year of service. तो ये हो जाएगा ए का 2। For piece rated employees average of total wages for 3 months immediately preceding termination, piece rated के लिए हो जाएगा 1। For seasonal establishment at the rate of 7 days of wages for each season, ये हो जाएगा आपका 3। तो करेक्ट आंसर हो गया ए का 2, बी का 1 एंड सी का 3। ए का 2, बी का 1 एंड सी का 3। C is the right answer. अब इसी से रिलेटेड एक न्यूमेरिकल भी देख लेते हैं। तो क्या क्या, अ, अच्छा ठीक है, यहाँ पे आपको टाइम देना है, मैं पिछले क्वेश्चन में भी टाइम देना भूल गया, बट नो वरीज, आपने आई होप कि आपने उसको पॉज करके टाइम ले लिया होगा। एक बार 10 सेकंड का टाइम लेते हैं यहाँ पे।
ठीक है, करके देखते हैं एक बार। An employee working in a factory retired from services after rendering continuous service for a period of 24 years. The last wage drawn was this amount of gratuity the employee shall be entitled to. ठीक है, तो निकालते हैं। अभी हमने इसका फॉर्मूला देखा था, क्या है, पंद्रह बाई छब्बीस इंटू लास्ट वेज ड्रॉन कितना है 39,000 into number of completed year of service 24। ये दो से, ये तीन से तीन हज़ार, ठीक है, ये बारह से छत्तीस इंटू पंद्रह कितना होता है, चौवन होता है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा फाइव लाख फोर्टी थाउजेंड। अच्छा, जब हम ये एक्ट पढ़ते हैं हमें एक और चीज़ पता चलती है कि ऐसा भी हो सकता है कि 24 साल आपने कंप्लीटेड ईयर ऑफ सर्विस यहाँ बता दिया, बट एक केस ऐसा भी है जहाँ पे 24 साल 3 महीने हो, एक केस है 24 साल 8 महीने हो, तो उस केस में क्या होगा? तो उस केस में एक्ट हमें गाइड करता है कि जब 24 साल प्लस 6 और मोर मंथ्स होंगे तो इसमें हम जो number of completed year of service है वो लेंगे आपकी 25, और यहीं पर जब 24 साल प्लस लेस देन 6 मंथ होगा तो इसमें हम लेंगे 24। ठीक है, इसी बात को लेस और मोर वाली बात को जो एक्ट लिखता है वो क्या लिखता है, और in part excess of 6 months. ठीक है, तो इसीलिए करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका option A which is 5,40,000। आगे बढ़ते हैं। ठीक है, देखते हैं इसका आंसर। तो basically appropriate government in the matter of payment of gratuity to a teacher of Kendriya Vidyalaya of Bhubaneswar. तो केंद्रीय विद्यालय सबसे पहले तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट के ऑर्गेनाइजेशंस हैं, ठीक है, उसके लिए अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट क्या होगी? तो अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट किसी भी Labour Laws में या तो स्टेट गवर्नमेंट हो सकती है या सेंट्रल गवर्नमेंट हो सकती है। सेक्शन 2 डेफिनेशन में ये स्पेसिफाई किया जाता है कि वो कौन सी इंडस्ट्रीज या वो कौन से एरियाज हैं जहाँ पे, अ, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास अथॉरिटी होगी, अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट माना जाएगा, या फिर वो कौन सी अथॉरिटीज़ हैं जहाँ पे कौन सी इंडस्ट्रीज या सेक्शंस हैं जहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट को माना जाएगा। तो इसके सॉल्यूशन के लिए एक बार हम Human Peritus के एलएमएस पे चलते हैं। ठीक है, तो जब मैं यहाँ पे आऊँगा डेफिनेशंस पे, तो यहाँ पे अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट का डायग्राम आपको दिख रहा है। तो बेसिकली सेंट्रल गवर्नमेंट के केस में major port, mines, railway companies, या फिर वो सीपीएसयू या ऑर्गेनाइजेशन जो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर है, या फिर वो एस्टेब्लिशमेंट जहाँ पे मोर देन वन ब्रांच है, या फैक्ट्री जो सेंट्रल गवर्नमेंट को बिलोंग करती है, सब में सेंट्रल गवर्नमेंट है, सारे बाकी केसेस के लिए स्टेट गवर्नमेंट है। तो केंद्रीय विद्यालय भुवनेश्वर जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट का ऑर्गेनाइजेशन है, देयरफॉर करेक्ट आंसर हो जाएगा government of India, which is option B. ठीक है, ऑप्शंस अगर आप देखे जाएंगे तो काफी कंफ्यूजिंग इसमें बनाए गए हैं ऑप्शंस, बट बेसिक्स अगर आपके क्लियर होंगे तो डेफिनेटली इन क्वेश्चंस के भी सही आंसर आप दे देंगे। आइए देखते हैं इसका answer. Consider the following statements related to Payment of Gratuity Act 1972. Statement 1 में सेक्शन 7 की बात करता है, स्टेटमेंट 2 में सेक्शन 8 की बात करता है। स्टेटमेंट 1 में कहता है the employer shall pay the amount of gratuity within 30 days from the date it becomes payable. If there is a delay, employer will pay simple interest. Section 8 में कहता है if gratuity is not paid by the employer, the controlling authority shall issue a certificate for the amount to the collector, who shall recover the amount together with simple interest, uh, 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 as, as an arrear of land revenue. तो बेसिकली ये एक्चुअली में दो कंफ्यूजन होती है। अगर आपने इसकी पढ़ाई करके रखी है तो आपको पता होगा कि सेक्शन 7 जो होता है वो बताता है determination of amount of gratuity, और आपका जो सेक्शन 8 होता है वो बताता है रिकवरी ऑफ ग्रेचुटी। ठीक है, तो पहले केस में क्या हुआ, जैसे ही ग्रेचुटी ड्यू हुई, जैसे ही ग्रेचुटी ड्यू हुई, ग्रेचुटी भी has to be paid to the employee within the time period of 30 days. Within 30 days आपको ग्रेचुटी देनी होगी। अगर आपने 30 दिन में ग्रेचुटी नहीं दी तो आपके ऊपर सिंपल इंटरेस्ट लग जाएगा। ठीक है, सिंपल इंटरेस्ट, लेट सपोज के 45 डेज में ग्रेचुटी दी, ठीक है, तो सिंपल इंटरेस्ट लग जाएगा। और जो सिंपल इंटरेस्ट अगर आपको कैलकुलेट आपने देखा होगा तो ये हमेशा डिपेंड करता है कि टाइम पीरियड पे कि आखिर किस टाइम से लेके किस टाइम तक का सिंपल इंटरेस्ट लगा हुआ है। तो वो टाइम पीरियड होगा ग्रेचुटी जब से पेएबल हुई, यानी कि डे 0, ठीक है, टिल 45 डेज।
ये लग जाएगा सिंपल इंटरेस्ट। सेक्शन 7 ये बात कहता है। सेक्शन 8 ये कहता है कि अगर आपने प्रिस्क्राइब टाइम में ग्रेचुटी दी ही नहीं, पहली बात तो ये प्रिस्क्राइब टाइम क्या होता है? प्रिस्क्राइब टाइम यानी कि जो भी बात रूल्स में मेंशन है, रूल्स में कोई डेडलाइन है या कोई और फॉर्मेलिटीज जो है, वो सारी बातों को एक्ट में प्रिस्क्राइब वर्ड में यूज किया जाता है। तो प्रिस्क्राइब जो है, अगर आपने प्रिस्क्राइब टाइम में नहीं दी, then इस केस में जो ग्रेचुटी है वो कंट्रोलिंग अथॉरिटी कलेक्टर को सर्टिफिकेट इशू करेगा एज अ रिकवरी ऑफिसर, और collector as a recovery officer gratuity को as an arrear of land revenue recover करेगा और उस पर भी इंटरेस्ट लगेगा। पर देखने वाली बात यह होती है कि उस पर जो इंटरेस्ट लगता है वो कंपाउंड इंटरेस्ट लगता है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये सिंपल इंटरेस्ट की बात करता है तो ये गलत हो जाएगा क्योंकि कंपाउंड इंटरेस्ट लगता है, ठीक है। और ये इंटरेस्ट कब से? जब से वो प्रिस्क्राइब टाइम की लिमिट चालू हुई और जिस दिन रिकवर किया तब से वो आपका जो है कंपाउंड इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा। तो स्टेटमेंट 2 गलत है, स्टेटमेंट 1 सही है, इसीलिए ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आइए इसको देखते हैं। Under section 8 of the act which deals with the recovery of gratuity, amount of interest levied in accordance with the provision under no circumstances. हाँ, तो ये क्या कहता है? अब देखिए, अभी पिछले स्लाइड में, पिछले क्वेश्चन में हमने देखा था कि अगर ग्रेचुटी सेक्शन 8 में रिकवर हो रही है, यानी कि प्रिस्क्राइब टाइम तक पे नहीं करी गई थी और रिकवरी के थ्रू वो रिकवर हो रही है, उस केस में कंपाउंड इंटरेस्ट लगेगा। अब कंपाउंड इंटरेस्ट का अगर आपको फंडा पता हो तो वो अमाउंट बहुत ज़्यादा होता है as compare to simple interest. Therefore वो अमाउंट तो कितना भी ज़्यादा हो सकता है, वो अमाउंट तो ग्रेचुटी के अमाउंट से भी ज़्यादा हो सकता है अगर काफ़ी दिन हो गए तो। तो उस केस में एक लिमिट लगा दी गई। वो लिमिट क्या लगा दी गई कि जो अमाउंट ऑफ इंटरेस्ट है, यहाँ पे नोट करिए, ये मैं टोटल ग्रेचुटी की बात नहीं कर रहा हूँ, ग्रेचुटी का अमाउंट तो पे करना ही होगा, प्लस ये है अमाउंट ऑफ इंटरेस्ट, ग्रेचुटी के बाद अमाउंट ऑफ इंटरेस्ट जो है that should always be less than और इक्वल टू, ठीक है, अमाउंट ऑफ ग्रेचुटी। समझ गए क्या हुआ इसका मतलब कि लेट सपोज 15 लाख की ग्रेचुटी थी जो रिकवर करनी थी, अब 15 लाख की ग्रेचुटी पे कंपाउंड इंटरेस्ट लगेगा तो फिर वो बढ़ते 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 15 लाख से भी ज़्यादा हो सकता है। तो उस केस में यहाँ पे लिमिट लगा दी गई कि कोई कुछ भी हो जाए, कितने भी दिन हो जाए, ग्रेचुटी जो है, जो इंटरेस्ट है वो 15 लाख से ज़्यादा नहीं होगा। ठीक है, तो आप समझ गए होंगे shall not exceed the amount of gratuity.
20 लाख यहाँ पे कंफ्यूजन आपको क्रिएट करेगा और लोगों को मन भी करेगा कि उसको टेक करूँ, क्योंकि आप सब, आ, पढ़े लिखे लोग हैं, आपको पता है कि 2018 में 10 लाख से 20 लाख हो गई थी ग्रेचुटी की मैक्सिमम लिमिट, पर मैक्सिमम लिमिट सही आंसर नहीं है, सही आंसर है shall not exceed amount of gratuity. ठीक है, तो ए बी गलत हो जाएगा, ए इसका सही आंसर है। हाँ देखते हैं, where an employee is charged with an offence but he believes that some other person committed the offence, he may bring other person in front of court by giving, बिल्कुल डायरेक्ट प्रोविजन है सेक्शन 10 में I guess, not less than 3 days notice. तो इस केस में क्या बोलता है वो, इस केस में बोलता है कि एम्प्लॉयर को उस ऑफेंस से एग्जेम्पशन मिल सकता है अगर एम्प्लॉयर कंप्लेनेंट को एक एप्लीकेशन लगाए, कोर्ट में एक एप्लीकेशन लगाए कि there is some other person who is accused, then in case में जो, अ, नोटिस है वो not less than 3 days का होना चाहिए टू the complaint के not less than 3 days में मैं उस, उसको लेके आ जाऊंगा। ठीक है, तो ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। हम्म, तो बिल्कुल बेसिक सा सवाल है। अब इस सव-, इस सवाल में हमें ये भी देखना है कि ये जो अमेंडमेंट्स होते हैं जो टाइम टू टाइम किसी भी एक्ट में होते हैं, उनके ईयर्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। अच्छा, सारे अमेंडमेंट्स इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं, कुछ स्पेसिफिक अमेंडमेंट जैसे ट्रेड यूनियन एक्ट में 2001 वाला इंपॉर्टेंट है, 2010 एम्प्लॉय कॉम्पनसेशन एक्ट में इंपॉर्टेंट है। ऐसे ना उनकी लिस्ट भी आपको ना देखनी होती है, उनके बारे में उनका ईयर भी आपको जानना होता है। तो इस केस में कंटिन्यूस सर्विस जो कि सेक्शन टू ए इंसर्ट करा गया था 2 और 3 के बीच में, तो सेक्शन टू ए इंसर्ट किया गया था इन the year of 1984। ठीक है, कंटिन्यूस सर्विस बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है। बेसिकली हमने सेक्शन 4 में देखा था कि कंप्लीटेड ईयर ऑफ सर्विस 5 साल की चाहिए मिनिमम। तो कंप्लीटेड ईयर ऑफ सर्विस का मतलब क्या है कि 365 दिन एक साल में होते हैं, तो क्या 365 दिन एम्प्लॉय आया होगा? नहीं। उस, उस एक साल की कहानी को समझने के लिए कंटिन्यूअस सर्विस का प्रोविजन डाला गया कि अगर आपने एक साल की कंटिन्यूअस सर्विस करी है ना, तो आपका वो कंप्लीटेड ईयर ऑफ सर्विस माना जाएगा। मैं रिपीट करता हूं, अगर आपने एक साल की कंटिन्यूअस सर्विस करी है तो वो आपका continuous service, uh, completed year of service माना जाएगा। अब ये कंटिन्यूअस सर्विस निकालने का जो तरीका था वो सेक्शन टू ए में दिया गया, जिसमें क्या था, जिसमें, अ, एग्जेम्पशंस दिए गए थे कि अगर आपकी सर्विस इंटरप्ट हो गई because of few exemptions, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैटरनिटी लीव एक, एक, अ, एक इंटरप्शन है, ठीक है, या फिर हम्म, कहना चाहिए कि आ, कोई सिक लीव किसी ने ली, सिकनेस के कारण लीव ली, वो एक इंटरप्शन है, तो उसको हमने एक्सक्लूड, उसको हमने इंटरप्शन नहीं माना। इसके अलावा संडे और सैटरडे की छुट्टी होती है तो उस केस में 240 और 190 की लिमिट लगा दी कि अगर आपने 240 दिन का काम किया है तो आप, आपका माना जाएगा। और बहरहाल मैंने, मैं इसका प्रोविजन काफ़ी डिटेल में, हम उसको एक बार क्विकली देख लेते हैं ताकि हमारी अंडरस्टैंडिंग और अच्छी हो जाए। तो एक बार देखते हैं क्या है। तो कंटिन्यूअस सर्विस का मतलब है कि जो एम्प्लॉय है वो अनइंटरप्टेड सर्विस पे है, ठीक है, अनइंटरप्टेड सर्विस पे है फॉर अ पर्टिकुलर पीरियड, और इस अनइंटरप्टेड सर्विस में कुछ इंटरप्शंस इंक्लूड हैं। वो क्या है? Sickness, accident, authorised leave, lay off, strike, lockout, cessation of work. अगर ये इंटरप्शंस इंक्लूडेड हैं तो उसको माना जाएगा कि uninterrupted service for a particular period. अब इसी पीरियड को अगर साल भर में नोट करें तो बेसिकली इन सारे इंटरप्शंस के अलावा भी, इन सारे इंटरप्शंस के अलावा भी आपकी कंटिन्यूअस सर्विस किसी भी एक साल या फिर छह महीने में मानी जाएगी। अगर आप एक कैलेंडर ईयर में एक not less than 190 days आए हैं जब आप माइंस में या फिर उस एस्टेब्लिशमेंट में काम करते हैं जहां पे वर्किंग जो है वो लेस देन 6 डेज अ वीक है, या फिर कोई और केस यानी कि not less than 240 days. तो कोई भी एक साल में अगर आप 240 दिन मिनिमम आए हैं तो आपकी कंटिन्यूअस सर्विस मानी जाएगी। इसके अलावा अगर आप 190 दिन आ, क्या कहते हैं, आ, 190 दिन आप अगर आए हैं in the case of mines या फिर establishment working less than 6 days a week, तो उस केस में भी आपकी जो कंटिन्यूअस सर्विस मानी जाएगी। तो ये क्या है, ये दूसरा मिनिमा है। पहले तो आपकी अगर इंटरप्शन जो हमने पिछले में देखी थी वो इंक्लूडेड हो गई, उसके बाद भी अगर आपकी छुट्टी है तो भी इसके हिसाब से चेक होगा कि 240 और 190 आपका क्या आया। जैसे हमने 12 महीने की कहानी देखी, सेम कहानी 6 महीने की होती है। इसके अलावा अब इस 120 और 240 में भी कुछ इंटरप्शंस होते हैं जो कि इंक्लूडेड होते हैं, यानी कि वो इंटरप्शंस इंटरप्शंस नहीं माने जाएंगे। जैसे कि लेड ऑफ अगर हो गया तो, या फिर आपका टेम्पररी डिसेबलमेंट हो गया तो, या फिर आपने लीव ली है with full wages that has been earned in the previous year, या फिर कोई मैटरनिटी लीव है। ठीक है, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड पड़ता है ये प्रोविजन, बट जब आप क्लास में आपने इसकी पढ़ाई जरूर करी होगी तो आपको ना बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा कि, कि क्या होता है कि अलग अलग लेवल्स होते हैं। कि पहले जो इंटरप्शंस है वो जनरल इंटरप्शंस है for both monthly rated, piece rated and seasonal establishment. दूसरे इंटरप्शन जो हमने देख, दूसरा 120 240 की जो कहानी देखी वो है मंथली रेटेड और पीस रेटेड के लिए। इसमें भी 120 और 240 में भी कुछ कुछ इंटरप्शंस हैं जो इंक्लूडेड माने जाते हैं। इसके बाद आ, आ, जब हम कंटिन्यूस सर्विस सीजनल एस्टेब्लिशमेंट के लिए निकालते हैं तो फिगर आ जाता है कि not less than 75% days आपने काम किया होगा for a continuous period, for that particular period जिसकी बात चल रही है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन पे आते हैं।
सेक्शन 6 नॉमिनेशन की बात करता है, उसका उससे रिलेटेड क्वेश्चन है कि an employee after completion of 1 year of service is required to give nomination. From the statement which are correct option for the nomination. तो नॉमिनेशन का थंब रूल क्या है कि अगर आपकी फैमिली है तो फैमिली से ही आपको नॉमिनेट करना होगा, अगर फैमिली नहीं है तब आप बाहर से कर सकते हो, पर अगर आपकी सब्सिक्वेंटली फैमिली आ गई तो आपको फिर से रिनॉमिनेट करना होगा और वो फैमिली का मेंबर ही होगा। नॉमिनेशन क्यों हो रहा है? नॉमिनेशन उस केस में हो रहा है कि जब एम्प्लॉय डिसीज कर जाता है तब ग्रेचुटी किसको मिलेगी? ग्रेचुटी नॉमिनी को मिलेगी। ठीक है, तो पहला स्टेटमेंट क्या है? If having family in favour of one और more member of his family, बिल्कुल करेक्ट है। If the employee at the time of nomination has no family in favor of any person or persons of his choice, ये भी सही है। If having family giving nomination in favor of a person who is not a member of his family, किसी भी एंगल से ये सही नहीं है। If the nominee predeceases the employee giving fresh nomination in favor of the member of the family, हाँ बिल्कुल ये भी, ये भी सही बात है। तो ए, बी और डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, विच इज ऑप्शन बी। आगे बढ़ते हैं। हाँ, तो सीजनल एस्टेब्लिशमेंट जो होता है उसके एम्प्लॉय की एलिजिबिलिटी चेक करने के लिए for the purpose of continuous service that is 75% अगर वो अपने टोटल नंबर ऑफ डेज, अ, में आया है when the establishment is operational, तो वो esta-, वो जो है, अ, एलिजिबल हो जाएगा। सीजनल एस्टेब्लिशमेंट की, के संग, अ, इशू क्या होता है कि वो साल भर में काम नहीं करते हैं, तो अगर साल भर में काम नहीं करते हैं तो उनके लिए कैसे निकाला जाए, उनके लिए कैसे माना जाए कि कंटिन्यूस सर्विस है, तो उसी का तरीका ये था और करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन सी सेवेंटी, एक्सक्यूज मी, 75%। आइए देखते हैं इसका। The family in relation to a male employee under the provision of payment of gratuity act includes, ठीक है, तो बेसिकली फैमिली की बात पूछ रहा है और डेफिनेशन पार्ट में फैमिली के बारे में जिक्र किया गया होगा एक्ट में, तो वहां से इसका आंसर बड़ा आसानी से आ जाता है। मेल एम्प्लॉय फीमेल एम्प्लॉय दोनों के लिए बराबर चीजें होती हैं। And in fact let us also visit LMS to, to see this कि आखिर क्या इसका फैमिली का डायग्राम होता है।
तो यहाँ पे देखिए फैमिली का डायग्राम आपको दिख जाएगा। तो जो एम्प्लॉय है या तो मेल या फीमेल, तो इसके केस में जो फैमिली है सबसे पहले तो स्पाउस और चिल्ड्रन दोनों फैमिली माने जाएँगे। Dependent parents, dependent parents of spouse भी माना जाएगा, लॉफुली अडॉप्टेड चाइल्ड भी माना जाएगा, और ऊपर क्या है, widow and children of pre deceased son, ठीक है, प्री डिसीज सन का जो विडो एंड चाइल्ड है वो माना जाएगा। याद रखो प्री डिसीज डॉटर का नहीं माना जाएगा, Widower and child and children of pre deceased daughter का नहीं माना जाएगा, क्योंकि इन इंडियन सिस्टम मैरिजेस के बाद the women should be women in a different family, तो उसको ध्यान में रख के चीजों को आप याद रख पाओगे, ठीक है। तो अब आते हैं सवाल पे और एक बार सवाल देख लेते हैं। सवाल में देखिए option A the employee himself his wife and children सही है, children of his pre deceased daughter नहीं, नहीं ये गलत हो जाएगा। The dependent parent of the employee, the children of his predeceased son, the dependent parent of his wife. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option B which is 1345, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। हम्म, सेक्शन 7 में आपको पता है कि determination of amount of gratuity निकाली जाती है। अब उस ग्रेचुटी के अमाउंट में अगर कोई डिस्प्यूट हो जाता है तो उस डिस्प्यूट को सेटल कौन करता है? कंट्रोलिंग अथॉरिटी, जो कि सेक्शन 3 में अपॉइंट होती है, ठीक है। अब अगर आप कंट्रोलिंग अथॉरिटी के फैसले से खुश नहीं है तो आप क्या करेंगे, आप अपीलेट बॉडी पे जाएँगे और अपील करेंगे। तो ये जो अपील है that has to be done within 60 days. 60 days किससे? 60 days of receiving an order, ठीक है। तो ए इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आइए इसका आंसर डिस्कस करते हैं। तो as payment of gratuity act the appropriate government may exempt every employer from taking compulsory insurance if he has an arrangement of approved gratuity fund. तो ये क्या है? ये एक प्रोविजन है that is section 4A, जिसमें बात करी गई है कंपलसरी इंश्योरेंस की।
ठीक है, तो ये सेक्शन 1987 में अमेंड हुआ, 1987 में ऐड हुआ था, जिसमें बात ये करेंगे कि ग्रेचुटी देने के लिए एम्प्लॉयर के लिए ये मैंडेटरी है कि वो इंश्योरेंस ले। क्यों? क्योंकि लेट सपोज के, अ, at the same time there are 1500 employees जो सुपर एन्युएट हो गए हैं और वो जो रिटायर हो रहे हैं, हाइपोथेटिकल एग्जांपल है, तो उस केस में 1500 एम्प्लॉयज़ के लिए ग्रेचुटी का अमाउंट होना, आपके रेवेन्यू आपका इतना है कि नहीं, आपके खाते में इतने हैं कि नहीं, उसको इंश्योर करने के लिए ये, ये, ये सुनिश्चित किया गया कि आप ना इंश्योरेंस ले लो ग्रेचुटी के ना के लिए, तो वो जो अमाउंट होगा वो इंश्योरेंस से आप सीधे दे सकते हो। उसको इंश्योर करने के लिए ये कंपलसरी इंश्योरेंस का प्रोविजन डाला गया। इसमें दो केसेस थे, एक तो आप या तो जो एल आई सी या जो प्रिस्क्राइब्ड इंश्योरर है उससे ले लीजिए, दूसरा कि अगर आपके पास अप्रूव्ड ग्रेचुटी फंड है, अगर आपने वो बना के रखा हुआ है, तो उस केस में आप जो है आपको इंश्योरेंस लेने की जरूरत नहीं होगी। बट अप्रूव्ड ग्रेचुटी फंड के संग कंडीशन ये होती है कि आपके मिनिमम 500 एम्प्लॉयज होने चाहिए, तो इसीलिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 500 और more persons employed. C is the right answer. हाँ, देखते हैं, न्यूमेरिकल है एक और, इसका फॉर्मूला आप लोग याद कर लीजिए, पंद्रह बाय छब्बीस इंटू लास्ट वेज ड्रॉन कितना है पचास हजार into number of year of continuous services 30। ठीक है, तो इसको निकालने में थोड़ी दिक्कत आएगी, देख लेते हैं। आ, सो ये तो किसी से जाएगा नहीं, तेरह पंद्रह, wait a second, let me again see this question. ठीक है, कैलकुलेट कर लेते हैं। Let me calculate this, पंद्रह इंटू इंटू ये आ रहा है आपका eight lakh sixty five thousand three eighty four point six one, जो कि हो जाएगा बी के आसपास। तो B is the most appropriate answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
तो कौन सा सेक्शन है Payment of Gratuity Act में जो कि कंटिन्यूअस सर्विस से डील करता है? तो Labour Laws में ना आप सवाल अगर देखेंगे तो ना कई बार ये चीज़ें भी आ जाती हैं कि वो कौन से सेक्शन में लिखा है, फलाना बात कौन से सेक्शन में लिखी है। तो इसका मतलब क्या है कि हम सारे एक्ट्स के सारे सेक्शंस याद कर लें? ये पॉसिबल नहीं है। अगर आप कर सकते हैं तो वेरी गुड, बट ऐसा ना करके हम थोड़ी सी स्मार्टनेस लगा सकते हैं। वो स्मार्टनेस क्या है कि कुछ जब हम ले-, जब हम पढ़ाई करते हैं तो हमें पता चल जाता है कि कुछ सेक्शंस ऐसे हैं जो सही में काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, है ना। जैसे कि कोई अमेंडमेंट आया है, जैसे टू ए नाइनटीन एटी फोर में सेक्शन टू ए से कंटिन्यूस सर्विस आया, या किसी और एक्ट में अगर हम देखें तो, अ, अ, इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट में जैसे सेक्शन 25 ए के आसपास जो इंपॉर्टेंट सेक्शंस आए, ठीक है। तो ऐसे ना हम नोट छोटी-छोटी चीज़ों को नोट कर सकते हैं कि हाँ ये ज़रूर इंपॉर्टेंट है एंड, अ, क्या कहते हैं, अ, जिसको हम नोट कर सकते हैं। तो इस तरीके की चीज़ों से करके आप अपने मेहनत को थोड़ा सा बचा सकते हो। But again this is not the, uh, wholesome complete solution. ऐसे सेक्शन ज़रूर सवाल में आ सकते हैं जो आपको पता ना हो और उस केस में आपको तुक्का मारना होगा, ठीक है। तो ए इज द राइट आंसर। आगे बढ़ते हैं। हम्म, नेक्स्ट क्वेश्चन। हम्म, तो कोई भी employee said to be in continuous service for 6 months. अच्छा, एक साल के लिए तो होता ही है, वो कितना होता है? 190 दिन और 240 दिन। अब पहला सवाल तो ये आता है कि 6 महीने के लिए निकालना क्यों है, क्योंकि हमने डिस्कस किया है इसी वीडियो में कि जब 24 साल तीन, तीन महीने हो जाएँ तब कैसे ग्रेचुटी निकलेगी, तब 6 महीने का क्लॉज आता है। तो उसी को ध्यान में रख के 6 महीने के लिए भी कंटिन्यूस सर्विस डिसाइड करनी होगी। और बड़ा ही आसान हो जाता है कि इसका वन बाई टू कर दो, इसका वन बाई टू कर दो, तो ये हो जाएगा आपका 95, ये हो जाएगा आपका 120, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ठीक है, हाँ यहाँ पे मैंने इंक्लूड भी किया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं नीचे फॉर 6 मंथ्स ड्यूरिंग 6 मंथ कैलेंडर में।
हाँ, तो सेक्शन सेवन ए में इंस्पेक्टर अपॉइंट होते हैं और इंस्पेक्टर जो है कंप्लाइंस के लिए अपॉइंट होते हैं। कंप्लाइंस इस के, इस एक्ट के प्रोविजंस के संग कंप्लाइंस है कि नहीं, और वो अपॉइंट करेगा कौन? अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट, ठीक है, फॉर देयर रिस्पेक्टिव इंडस्ट्रीज और अथॉरिटीज। तो C is the right answer है। Maximum amount of gratuity payable has been increased to 20 lakhs in which of the following year. तो बेसिकली ग्रेचुटी जो थी वो इंक्रीज कर दी गई थी 10 लाख से 20 लाख। कौन से ईयर में करी गई थी? 2018 में करी गई थी। 2018 में दो चीजें हुई थी, एक तो मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट में जो बारह महीने बारह वीक की छुट्टी होती थी उसको बढ़ा के 26 वीक कर दिया गया था, और Payment of Gratuity Act में 10 लाख से बढ़ा के ये लिमिट 20 लाख कर दी गई थी। ठीक है, वैसे इसके बारे में भी ना थोड़ा सा आप समझिए कि एक्चुअली में, अ, जब हम सेक्शन 4 पढ़ते हैं, एग्जैक्टली सेक्शन 4 सब सेक्शन 3, तब हमें पता चलता है कि वो एक्ट जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट को एम्पावर करता है कि वो टाइम टू टाइम ग्रेचुटी के मैक्सिमम अमाउंट को बढ़ा सके, है ना, क्योंकि टाइम के संग पैसा भी बढ़ रहा है, सब कुछ इन्फ्लेशन हो रहा है, सारी चीज़ें बदल रही हैं। देयरफॉर उसके लिए आपको पार्लियामेंट से पास होने की, करवाने की ज़रूरत नहीं है, सीधे सेंट्रल गवर्नमेंट को एम्पावर कर दिया। और उस केस में ज़रूर यूजुअली आपको जो लाइन लिखी मिलती है वो क्या लिखी मिलती है कि, अ, सेंट्रल गवर्नमेंट में नोटिफाई, में नोटिफाई दिस अमाउंट। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने एग्जीक्यूटिव डिसीजन लिया था और नोटिफाई किया था 2018 में कि 10 लाख से अब 20 लाख ग्रेचुटी हो गई है। तो C is the right answer. हाँ, तो section 7 determination of amount of gratuity, आपको जो ग्रेचुटी पे करनी होती है एम्प्लॉयर को, that is to be done within 30 days. B is the right answer.
ठीक है, एप्लीकेबिलिटी से रिलेटेड ये प्रोविजन है। ठीक है, तो ये act major port, mine, oil field, railway company, plantation, factory और शॉप और एस्टेब्लिशमेंट पे अप्लाई होता है। ठीक है, जहां पे 10 या उससे ज्यादा लोग एम्प्लॉइज काम कर रहे हैं इन अ प्रीसीडिंग 12 मंथ्स। ठीक है, बट अगर ऐसा हो जाए कि दस, 10 हैं अभी, 11 हैं अभी, बट कुछ टाइम बाद 3 चले गए तो 8 रह गए, तो क्या अब भी एक्ट एप्लीकेबल होगा? This act will always be applicable and hence A is the right answer. The act will continue to be applicable on the shop. ये क्या चीज होती है? Once applicable, always applicable. ठीक है, Labour Laws में ये चीज हमेशा होती है, once applicable, always applicable. हाँ, आगे बढ़ते हैं। Payment of Gratuity Act में जो डेफिनेशन सेक्शन है वहाँ वेजेस की डेफिनेशन पूछी है, और वेजेस की डेफिनेशन जो होती है उसको आसानी से याद तो नहीं किया जा सकता, पर उसमें हमेशा आपको देखने को मिलेगा कि कुछ इंक्लूजन होता है, कुछ एक्सक्लूजन होता है, उसी का लिस्ट आपको तैयार करना होता है। दूसरी चीज़, ऐसा नहीं होता कि वेजेस की डेफिनेशन किसी एक एक्ट में एक है तो हर एक एक्ट में वही होगी, हर एक एक्ट के मतलब के हिसाब से वो डेफिनेशन बदल जाती है। जैसे मिनिमम वेजेस एक्ट की जो डेफिनेशन है उसमें जो वेजेस की डेफिनेशन है वो कुछ और है, पेमेंट ऑफ वेजेस एक्ट में वही डेफिनेशन कुछ और हो जाएगी। ठीक है, it is the context that decide की डेफिनेशन क्या होगी। ठीक उसी प्रकार इसमें जो वेजेस की डेफिनेशन है उसमें डीएनएस अलाउंस इंक्लूडेड होता है, बाकी सब कुछ एक्सक्लूडेड होता है, इसलिए डी इसका आंसर है। In fact let me show you this. तो यहाँ पे आपको वेजेस की डेफिनेशन में डी इंक्लूडेड दिख रहा है और बाकी सारे एक्सक्लूजन दिख रहे हैं। ठीक है, अगले सवाल पे आते हैं।
ठीक है, तो कुछ इस प्रकार के सवाल भी देखने को मिलते हैं कि कुछ पर्टिकुलर सेक्शन या कुछ पर्टिकुलर टर्मिनोलॉजी किसी एक्ट से एसोसिएटेड होती है और उसका मैच द कॉलम आ जाता है। तो इसमें कंपलसरी इंश्योरेंस जो है वो Payment of Gratuity Act से एसोसिएटेड है तो 1 हो जाएगा। शेड्यूल एम्प्लॉयमेंट आपका मिनिमम वेजेस एक्ट से एसोसिएटेड है तो 4 हो जाएगा। प्रोटेक्टिव वर्कमैन की डेफिनेशन इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट में दी होती है तो 2 हो जाएगा। मेडिकल बोनस आपका मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट में होता है तो ये 3 हो जाएगा। ठीक है, तो ए का 1, बी का 4, सी का 2 एंड डी का 3, तो D is the right answer. तो आई होप आप इस पूरे, अ, वीडियो से समझ गए होंगे कि Payment of Gratuity Act में किस प्रकार के अलग-अलग सवाल बनते हैं, और अब आपको थोड़ी सी क्लैरिटी आ गई होगी कि जब आप वापस इसका रिवाइज करेंगे या फिर रिवीजन करेंगे तो किन-किन चीज़ों पे आपको एक्स्ट्रा फोकस करना है, किन-किन चीज़ों को नोट करना है। इससे जो Labour Laws की पढ़ाई होती है वो काफ़ी आसान हो जाती है। बाकी Human Peritus किस तरीके से तैयारी कराता है, अ, कैसे आप हमारे संग पढ़ाई करते हो, अ, उसको जानने के लिए हमारी टीम को कांटेक्ट करिए। हमसे, अ, जो Human Peritus का, अ, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है इसका आप एक दिन का, अ, फ्री ट्रायल भी ले सकते हैं। In fact let me show you कि हाउ डज इट लुक। तो इस तरीके से आपकी किताब जो है हमने कवर करी है। इसमें जो सेक्शंस आपको पढ़ने होते हैं उसको नाइसली अलग-अलग चीज़ों में आप इससे पढ़ाई कर सकते हैं। ठीक है, राइट, ठीक है। एंड हर एक टॉपिक के लिए क्लास देखनी है, क्लास के बाद बुक पढ़नी है, बुक के बाद आपको क्विज मिलेगा जिसमें एक्सप्लेनेशन भी होगा, and then you are done with this particular subject. All the best.